सो हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज वाली इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं snapchat से जुड़ी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन पर। दोस्तों, अगर आप snapchat यूजर है, snapchat पर आप किसी बंदे को मैसेज सेंड करने की कोशिश करते हैं तो गाइज अगर आपका मैसेज सेंड नहीं हो पाता है और आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है, जैसे कि दोस्तों मैंने इस बंदे को सिलेक्ट किया है, यहाँ पर मैं इसको कोई मैसेज सेंड करने की कोशिश करता हूँ तो ऊपर से हमारे सामने आ जाता है फाइल टू सेंड और हमारा मैसेज सेंड नहीं हो पाता। अगर आपको भी snapchat पर मैसेज sending problem फेस होती है तो आपको इस वीडियो को एंड तक देखना, इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर गाइस मैं इसका कंप्लीट सॉल्यूशन आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। यहाँ पर मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूँ, जो हमारा मैसेज है वो भी यहाँ पर जाएगा और इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन आप किस तरह से करेंगे, यहाँ पर जो भी मैं स्टेप आपको बताऊँगा वो आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर लेना है, आपकी प्रॉब्लम जल्दी ही शॉर्ट आउट हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको अगेन एक और मैसेज यहाँ से सेंड करके दिखा देता हूँ। तो हमारा ये वाला मैसेज भी यहाँ पर नहीं जाता है। तो दोस्तों ये वाली प्रॉब्लम आने के कई रीजन हो सकते हैं। एक इसका मेनली रीजन है आपका इंटरनेट, आपके इंटरनेट की स्पीड प्रॉपरली नहीं आ रही है तब भी आपको इस तरह की प्रॉब्लम फेस होती है। उसके लिए आपको सबसे पहले स्टेप के अंदर अपने नोटिफिकेशन बार को नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। यहाँ पर दोस्तों अगर आप मोबाइल डाटा से कनेक्ट रहते हैं तो आपको एक बार वाईफाई में कनेक्ट कर जाना है। अगर वाईफाई से कनेक्ट रहते हैं तो आपको मोबाइल डाटा में कनेक्ट कर जाना है। अगर दोस्तों आपके पास वाईफाई अवेलेबल नहीं है, मोबाइल डाटा का ही यूज करते हैं, तो आपको यहाँ पर फ्लाइट मोड देखने को मिलेगा, जिसको हम एरोप्लेन मोड बोलते हैं। आपको एक बार इसको इनेबल करने के बाद डिसेबल कर देना है। जिसके बाद गाइज आपके इंटरनेट स्पीड के अंदर किसी भी प्रकार का कोई भी इशू होगा स्पीड से जुड़ा हुआ, वो यहाँ से ऑटोमेटिकली फिक्स हो जाएगा और आपकी जो प्रॉब्लम है इसका सॉल्यूशन हो जाता है। अगर फिर भी आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं होता है, आपके साथ भी इसी तरह की प्रॉब्लम बनी हुई है, तो गाइज आपको क्या कर लेना है, देखिए वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अब मैं किसी और बंदे को सिलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पर मैसेज सेंड करके दिखा देता हूँ। तो गाइज हमारे सामने सेम वही प्रॉब्लम है। यहाँ से दोस्तों मैं रिफ्रेश भी करने की सोचता हूँ तब भी हमारी problem same as it is बनी हुई है। तब गाइज आपको नेक्स्ट स्टेप की ओर बढ़ना है और नेक्स्ट स्टेप के लिए आपको एक बार अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है, नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, यहाँ पर ऐप्स वाला ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आपको मैनेज ऐप्स पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सर्च बार दिखेगा, सर्च बार पर आपको टैप करना है और यहाँ पर आपको सर्च कर देना है snapchat. snapchat वाली एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगी, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे की तरफ तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, force stop, uninstall, clear data. आपको क्लियर डाटा पर क्लिक करना है, नीचे ही करना है इसका क्लियर कैच और उसके बाद दोस्तों आपको अगेन इस पर क्लिक करना और यहाँ से डिलीट ऐप डाटा पर क्लिक कर देना है। फिर आपको दोस्तों यहाँ ऐप परमिशन पर आना है और जितनी भी ये परमिशन है इन सभी को आपको बारी बारी से कुछ इस तरह से अलाउ कर देना है और उसके बाद आपको डाटा यूसेज पर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको चेक करना है जो आपका मोबाइल डाटा, वाईफाई या बैकग्राउंड डाटा अगर ये डिसेबल हो रखे है तो इनको आपको इनेबल करना है। इनेबल कर लेने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से बैक आना होगा। बैक आने के बाद फिर आपको एक बार अपने प्ले स्टोर को ओपन करना है, ऊपर सर्च बार पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सर्च कर देना है snapchat. आपको यहाँ पर ये चेक करना है कि आपके snapchat पर कोई इस तरह से अपडेट तो नहीं आई हुई। अगर आपको अपडेट देखने को मिलती है तो आप अपने snapchat को यहाँ से अपडेट कर लेना और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से बैक आना है, एक बार अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर देना है। रीस्टार्ट करने के बाद दोस्तों जैसे ही आप अपने snapchat एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और यहाँ पर आने के बाद आप किसी बंदे को मैसेज सेंड करने की कोशिश करते हैं, जैसे हम पहले वाले इस बंदे को ले लेते हैं और यहाँ से कोई मैसेज सेंड करेंगे तो हमारा जो मैसेज है वो ईजिली यहाँ से सेंड हो जाएगा और आपकी जो प्रॉब्लम है इसका सोल्यूशन हो जाता है। तो आज वाली इस वीडियो के अंदर मेरे को आपको जस्ट इतना ही बताना था। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है, हमारी वीडियो की हेल्प से आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन होता है, तो उम्मीद करूंगा आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, इस वीडियो को लाइक करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।